नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्टियोलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों स आखड़ी उमीद सिर्फ आप पटे की है और दुनिया में रहने की दो जगा सबसे प्यारी होती है या तो किसी के दिल में या किसी की दुवाओं में और दोस्तों रिस्तों के चाहे में सक्कचरा माप कर रखना चाहिए क्योंकि फेकी हुई तो स्वाद नहीं आएगा और क्यादा मीठी हुई तो मन भर जाएगा और आग भी क्या अनुमूल चीज है बातों से भी लग जाता है और जब जिन्दगी हां सायथ तो समझना कि अच्छे कर्मों का पल है और जब जिन्दगी रूलाए तो समझना कि अच्छे कर्म करने का समय आ गया है और दोस्तों लिके फैसले बदला नहीं करते लेकिन आप फैसले तो लिजिए क्या पता आपकी किस्मत ही बदल जाए और दुनिया के सबसे सक्ती चीज है मस्वरा एक से मांगो तो हजार देते हैं और दुनिया के सबसे महंगी चीज है मदद हजारों से मांगो तब जाकर कोई एक करता है और समय भी जाने के बाद कदर की जाए तो वह कदर नहीं अफसोस कहलाता है। और मुसीबत ने फस जाने पर मनुष्य को ग्रह दोस, वास्तु दोस, पित्र दोस, सनी दोस, कालसर दोस सब दिखाई देने लगता है। केवल खुद का दोसी दिखाई नहीं देता और जवाना बदल गया है। अब याद रहने के लिए याद दिलाना पड़ता है। और अपने पीरा के लिए संसार को दोस मत दो, बल्कि अपने मन को समझाओ। तुम्हारे मन का परिवर्तन ही तुम्हारे दुखों का अंध होगा। और मिठा सहद बनाने वाली मदुवकी भी डंक मार सकता है। इसलिए खोसियार रहे। बहुत मिठा बोलने वाले लोग सि पर रुकना अनुचीत है। चाहे वो किसी का घर हो या किसी का दल। और जिन्दगी में लोगों का आना भी एक मकसद होता है। कुछ तुम्हें आजमाएंगे, कुछ तुम्हें सिखाएंगे, और कुछ तुम्हारा इस्तिमाल करेंगे, और कुछ तुम्हें जीने का सही मत पतलब भी पता कर जाएंगे और लोगों ने कुछ दिया तो सुनाया भी बहुत कुछ एक भगवान का दरपैसा है जहां पर कभी ताना नहीं मिलता और कभी गिर जाओ तो खोद ही उठ जाना क्योंकि लोग सिर्फ गिरे हुए पैसे उठाती हैं इंसान नहीं और अंतने बस इतना कहना चाहता हूं कि अच्छाई और बुराई इंसान के कर्मों में होता है कोई बास का तीर बनाकर किसी को घायल करता है तो कोई उसी बास के बासुरी बनाकर बास में सुर भरता है तो दोस्तों मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो अश्य लगी होगी तो वीडिय